प्यारे बच्चों नमस्कार। Amazing Maths With Dinesh के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कक्षा नाइन्थ मैथमेटिक्स की, और आज मैं जो चैप्टर की हम बात कर रहे हैं वो है चैप्टर नंबर 10 सर्कल यानी कि वृत्त, और एक्सरसाइज 10.4 के कुछ क्वेश्चन और प्रमेय हम सॉल्व करेंगे। And this is video part 4, इस चैप्टर का चौथा वीडियो। तो बने रहिए इस चैनल में, इस वीडियो में अंत तक और आनंद लीजिए मैथमेटिक्स का। आज हम बात करेंगे एक्सरसाइज 10.4 प्रश्नावली 10.4। आइए देखते हैं प्रश्नावली 10.4 के एक्सरसाइज में कौन-कौन से प्रश्न आप। पहला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 1 है, 5 सेंटीमीटर तथा 3 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त हैं, वो आपस में दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, हमें क्वेश्चन समझ में आएगा। तथा उनके केंद्रों के बीच की दूरी 4 सेंटीमीटर है। तो उभयनिष्ठ जो उनकी कॉमन जीवा होगी उसकी लंबाई ज्ञात कीजिए। प्यारे बच्चों ये प्रश्न है आपके पास, एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है। 5 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त है जो दो बिंदुओं पर छेद करते हैं और उनके केंद्रों के बीच 4 सेंटीमीटर है। तो आइए इस क्वेश्चन को समझने से पहले हम डायग्रामिकली इसको समझ लें कैसा दिखेगा ये। ये पहला वृत्त है, बड़ा वाला वृत्त, और यह है छोटे वाला वृत्त जिसकी त्रिज्या कितनी है, 3 सेंटीमीटर। इनके बीच की जो केंद्र के बीच की दूरी है that is 4 centimetre. ठीक है, ये हमने ए बी इस केंद्र, इनके केंद्रों के बीच की दूरी को ले लिया है और इनके बीच की जो दूरी है that is 4 centimetre. उसके बाद हमने ये वृत्त को पूरा कर लिया, एक बड़ा वृत्त है, एक छोटा वृत्त है। बड़े वृत्त की जो त्रिज्या है that is 5 centimetre और छोटे वृत्त की त्रिज्या है 3 सेंटीमीटर। ये इतना आप समझ गए। और यहाँ पर इसकी त्रिज्या यहाँ से लेके ए से लेके इस पॉइंट तक, और इस पॉइंट का नाम होगा सी, और नीचे एक पॉइंट है आपके पास जहाँ ये टच कर रहे हैं दोनों वृत्त आपस में, उसका नाम होगा डी। नाउ अब हम इनके बीच में लाल रंग की आपको एक लाइन दिखा दे, दे, दिखाई दे रही है, this is chord यानी कि जीवा। अब ध्यान से देखिएगा कि छोटे वृत्त की भी एक जीवा है और बड़े वृत्त की भी ये एक जीवा है। इस डायग्राम को बड़े ध्यान से देखिएगा क्योंकि सारा का सारा क्वेश्चन इसी डायग्राम के ऊपर निर्धारित है। एक बड़ा वृत्त है, छोटा वृत्त है, उनके बीच की दूरी है।
बड़े वृत्त की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर, छोटे की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर, उनके बीच की दूरी चार सेंटीमीटर, और हमने सी डी की कुल लंबाई ज्ञात करनी है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, आइए देखते हैं। तो हमारे पास पहले डायग्राम हम एक बार बना लेते हैं दोबारा से, क्योंकि यहाँ पर हम कुछ चीजें समझने वाले हैं। क्या-क्या समझेंगे हम यहाँ पर, ये देखिए, ये हमारा डायग्राम बन चुका है। जी हाँ, यहाँ ए सी बराबर है पाँच सेंटीमीटर। ये देखिए ए सी फाइव सेंटीमीटर, क्योंकि त्रिज्या है, दी है हमारे पास, बड़े वृत्त की त्रिज्या है, तथा बी सी तीन सेंटीमीटर, ये बी सी तीन सेंटीमीटर है जो कि छोटे वृत्त की त्रिज्या है। समझ गए। तीसरा पॉइंट है A B that is four centimetre, ये दोनों वृत्तों के बीच की दूरी है। तो यदि आप ध्यान से देखो बच्चों, तो आपको यहाँ पर एक नजर आ रहा होगा त्रिभुज। जी हाँ, ये देखिए, ये आपके पास एक त्रिभुज बन रहा है ए बी सी, जिसमें सबसे बड़ी भुजा कितनी है, पाँच सेंटीमीटर, उससे छोटी भुजा तीन सेंटीमीटर और उससे सबसे छोटी भुजा तीन सेंटीमीटर। आपने छोटी कक्षाओं में एक जरूर पढ़ा होगा, इसका नाम क्या था, that is Pytha, जी हाँ पाइथा, हाँ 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 बिल्कुल पाइथागोरस। पाइथागोरस एक त्रिक है हमारे पास, पाइथागोरस त्रिक आप सभी ने पढ़ी होगी, जिसमें कि तीन भुजाएं दी गई है और तीनों भुजाओं में पाइथागोरस का जो फॉर्मूला है वो यूज होता है। किस तरह से, आइए उसको भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर यदि हम दोबारा से एक बार जल्दी से डायग्राम हम शो कर लेते हैं, ये हमारा पूरा का पूरा डायग्राम है। इस आकृति में, जी हाँ, इस आकृति में त्रिभुज का निर्माण हुआ है। और कौन से त्रिभुज का निर्माण हुआ है यहाँ पर, एक कोई भी त्रिभुज हम ले लेते हैं, हम नहीं कह सकते कि समकोण त्रिभुज भी है, एक त्रिभुज का निर्माण हुआ है। यदि हम पाइथागोरस त्रिक लगाएं और पाइथागोरस त्रिक की बात करें तो सबसे जो लंबी भुजा होती है that is five centimetre, उसका स्क्वायर हम दूसरी दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर चेक करते हैं। ठीक है, ये हम ऐसे ही पढ़ते हैं, एट्थ क्लास में भी हमने पढ़ा है। तो पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह और तीन का स्क्वायर नौ, और सोलह जमा नौ कितने होते हैं हमारे पास, पच्चीस। अरे यह तो सिद्ध हो गया, दोनों साइड का जो भुजाओं का योग है वो कितना बराबर है। इसका मतलब त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। ये आपको पता है कि जब पाइथागोरस त्रिक को कोई तीन पॉइंट्स होते हैं हमारे, तीन बिंदु दिए गए होते हैं, तीन भुजाएं दी गई होती है, जब उसको पाइथागोरस त्रिक पे खरे उतरते हैं तो त्रिभुज कैसी होती है, समकोण त्रिभुज। तो ए बी सी एक समकोण त्रिभुज हुई। अब प्रश्न यह उठता है कि इन तीनों भुजाओं में से ये सबसे बड़ी भुजा है पांच सेंटीमीटर, अभी हमें दिखाई दे रही है कि शायद ये सबसे बड़ी भुजा है, लेकिन वही तो हमने प्रूव करना है। सबसे बड़ी भुजा जो आ, लिखा है संख्यात्मक वो है ए सी पाँच सेंटीमीटर। तो आपको ये भी पता है कि जिस त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा होती है उस त्रिभुज का सामने वाला कोण भी सबसे बड़ा होता है, और समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ा कोण होता है 90 डिग्री का। तो इसका मतलब पाँच सेंटीमीटर की जो सम्मुख भुजा है वो कौन सी भुजा है भैया? वो वाली भुजा है सम्मुख भुजा। हम इस सम्मुख कोण, सॉरी सम्मुख कोण कौन सा हुआ? कोण बी। इसका मतलब कोण बी कितने डिग्री का होना चाहिए? 90 डिग्री का। ठीक है, जिसका कोण बी समकोण है, ये तो सिद्ध हो गया इस त्रिभुज से, क्योंकि हम जानते हैं कि त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा के सामने वाला कोण कैसा होता है? सबसे बड़ा होता है। तो क्या समझे हम यहाँ से? इससे यह सिद्ध होता है कि कोण बी समकोण त्रिभुज है, मतलब बी कितने डिग्री का कोण है आपके पास? 90 डिग्री का कोण है। ये बात यहाँ से बिल्कुल क्लियर हुई। आइए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। इसमें क्या लिखा है आपके लिए, एक वही डायग्राम, दोबारा से पहले डायग्राम फ्रेम कर लेते हैं क्योंकि बिना डायग्राम से क्वेश्चन समझ में नहीं आने वाला है जी। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि इस त्रिभुज में कोण बी, जी हम बी की बात कर रहे हैं, इस कोण की बात कर रहे हैं, इस वाले कोण, तो हम कोण एक ले लेते हैं, ठीक है, इसका नाम रखा हमने कोण एक। कोण बी यानी यदि इस त्रिभुज में ए बी सी में कोण ए 90 डिग्री सिद्ध हो चुका है पाइथागोरस के द्वारा, इसी तरह जब हम त्रिभुज ए बी डी की बात करेंगे, त्रिभुज ए बी और डी इस साइड को जो त्रिभुज बन रहा है उसमें भी एक कोण आपके पास है, लेट it named to, इसका नाम हमने दो रख दिया, तो ये भी प्रूव करके कितने डिग्री का आएगा? 90 डिग्री का आएगा, बिल्कुल 90 डिग्री का आएगा। ठीक है, अब इन दोनों का यदि हम प्लस कर लेते हैं, एंगल एक जमा एंगल दो, तो आप बताओ कि इनका एंगल जो हम प्लस करेंगे कितने डिग्री का कोण बनेगा भैया? अरे ये तो कोण बन गया आपका 180 का। और हम ये भी जानते हैं कौन सी प्रमेय द्वारा, हम यहाँ भी जानते हैं कि कोण एक और दो का योग 180 होता है। इससे सिद्ध हुआ कि सी बी डी, कौन सी लाइन? सी बी डी, कौन सी? ये, ये और ये वाली लाइन सीधी रेखा होगी इस तरह से। ये सी बी डी इस तरह से नहीं होगी, ये है ना आपका C, this is your B and this is your D, क्योंकि इन, इन एंगल्स का योग कितना आ रहा है आपके पास 180, तो 180 एंगल कभी टेढ़ा मेढ़ा तो नहीं होता, 180 एंगल होता है इस तरह से सीधा। हम कह सकते हैं ये पॉइंट सी होगा, ये पॉइंट आपका बी होगा and that point will be D, ये पॉइंट आपका डी होगा। और ये जो एंगल है ये कितने डिग्री का है?
180 का। We have proved it, हमने इसको प्रूव कर लिया है। तो इससे तो एक बात और हमें जो क्लियर होती है, तात्पर्य यह हुआ कि बिंदु ओ तथा बी, कौन-कौन से? बिंदु ओ तथा बिंदु बी, ये दोनों एक ही बिंदु है। कहने का तात्पर्य है कि बी यहाँ पर ना होके यहाँ पर होना चाहिए। तो यदि हम बिंदु बी को बिंदु ओ के ऊपर मान लेते हैं, ठीक है, थोड़ी देर के लिए हम ये समझ लेते हैं, क्या आप मुझे बताओगे कि जो बीसी की लंबाई है वो तीन सेंटीमीटर थी, इसका मतलब सीबी, इस बी को उठाकर यदि हमने यहाँ पर लाया तो इसकी लंबाई भी कितनी होगी? तीन सेंटीमीटर। आप समझ रहे हैं ना इस बात को? तो आ, देखिए किस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। आ, यहाँ पर जी, यहाँ पर इसको देखिएगा एक बार, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। मैं लिखा हुआ मिटा देता हूँ ताकि कुछ कंफ्यूजन ना हो आप सभी को यहाँ पर। जी हाँ, अब देखेंगे कि हमारे पास सी बी तीन सेंटीमीटर, कौन सा सी बी? ये सी और बी तीन सेंटीमीटर है। इसी के साथ हमारे पास जो दूसरा है हमारे पास बी डी, सी बी तीन सेंटीमीटर है, ठीक है, और बी डी भी तीन सेंटीमीटर है। तो जब ये सी बी सी ओ के बराबर सिद्ध हो गया, सी ओ ये वाला सी ओ और सी बी ये वाला सी बी, जब ये दोनों बराबर सिद्ध हुए तो ये तीन सेंटीमीटर हुआ। इसका मतलब जो हमारा सी ओ हुआ that is also three centimetre, किसके बराबर हुआ? थ्री सेंटीमीटर के। और ओ डी और ओ बी भी बराबर, तो ये भी हुआ थ्री सेंटीमीटर। अब बताओ मुझे कि इनका टोटल ये थ्री हुआ और ये थ्री हुआ, तो इनका टोटल कितना आएगा भैया? ये आएगा सिक्स सेंटीमीटर। अतः दोनों की जो साझी जीवा की कुल लंबाई है वह होगी छह सेंटीमीटर। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, और यदि नहीं तो इस वीडियो को आप कम से कम तीन बार अवश्य देखें, आपको बिल्कुल समझ में आएगा कि हम क्या कहना है। ठीक है, आइए चलते हैं। हाँ, क्या आप जानते हैं कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर क्या होती है? लंब होती है। क्या हमने इसका कहीं उपयोग किया? यदि नहीं, आइए आने वाले क्वेश्चन में इसका अवश्य उपयोग होगा। किस तरह से होगा आइए देखते हैं। प्रश्न नंबर दो आपकी बुक का ही प्रश्न दिया गया है कि यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएँ वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद करें तो सिद्ध कीजिए कि एक जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर हैं। ठीक है, ये प्रश्न है, हम पहले इसको डायग्रामिकली कर लेते हैं। ये देखिए, एक वृत्त की दो समान जीवाएँ, ये पहली जीवा है, ये दूसरी जीवा है। पहली जीवा जो दोनों आपस में बिंदु एम के ऊपर एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं। पहली जीवा ए बी और दूसरी जीवा आपके पास है सी डी। दोनों जीवाएं बिंदु एम के ऊपर प्रतिच्छेद कर रही हैं। यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएं, ये दोनों समान जीवाएं हैं लंबाई में, वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद कर रही है बिंदु एम पर, तो सिद्ध कीजिए कि एक जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर है। इस जीवा के दो खंड कौन कौन से हुए? पहला खंड हुआ ए एम और दूसरा खंड हुआ एम बी। और इस जीवा का पहला खंड संगत खंड कौन सा हुआ? सी एम और दूसरा है एम डी। यही हमने सिद्ध करना है। किस तरह से इसको हम सिद्ध करेंगे, देखिए सबसे पहले दिया क्या है हम उसे देख लेते हैं। हमारे पास दिया है बच्चों एक वृत्त, ठीक है, जिसकी दो बराबर जीवाएं ए बी और सी डी, जो कि बिंदु एम के ऊपर प्रतिच्छेद करती हैं। क्लियर, ये तो हमने देख लिया। सिद्ध क्या करना है हमने, A M equal to C M बड़े बड़े खंड बराबर है एम डी बराबर है एम बी। ठीक है, ये दोनों भी हमने छोटे खंड भी बराबर करने हैं, मतलब इनके संगत अनुपात A M C M M D M B, इसको हमने सिद्ध करना है। किस तरह से हम सिद्ध करेंगे, ये सबसे पहले क्या करते हैं, इसके केंद्र बिंदु से P के ऊपर एक लाइन खींचते हैं और बिंदु O से Q के ऊपर भी एक लाइन खींचते हैं। ये लाइन नहीं है, दरअसल ये 90 डिग्री का कोण होता है। यदि आपने पिछली हमारी वीडियो जो है उसको ढंग से देखा होगा, उसमें क्या लिखा था कि यदि हम किसी जीवा को केंद्र से मिलाएं तो वह दी गई जीवा को लंब समद्विभाजित करती है। इसका मतलब देखिए, ये जीवा हमने इसको भी मिलाया, इसको भी मिलाया, तो ये जो एंगल आपके पास बन रहे हैं ये दोनों 90 डिग्री के एंगल बनेंगे। कैसे? आकृति से त्रिभुज ओ क्यू एम, देखिए यहाँ पर ओ क्यू एम एक त्रिभुज है और दूसरा है ओ पी एम। ठीक है, ओ पी बराबर है ओ क्यू। कहाँ है ओ पी? इसको मैं डैश लगा लेता हूँ। ओ पी बराबर है ओ क्यू। आप बता सकते हो कि ये ओ पी और ओ क्यू बराबर क्यों है? चलो, जब तक मैं नहीं बताता तब तक आप इस भ्रम में रहें कि ये क्यों बराबर हुआ। शायद हो सकता है आपने पिछली वीडियो यदि ध्यान से देखी होगी तो आपको पता है कि ओ पी एंड ओ क्यू बराबर है। ये त्रिज्या तो नहीं है लेकिन कुछ ना कुछ तो है, चलो हम बाद में बताते हैं। नेक्स्ट है एंगल पी बराबर है एंगल क्यू, वाई ये भी क्यों बराबर है, ये भी आपको मैंने हिंट वैसे दे रखा है, आप बताएं। और तीसरा है भुजा ओ एम बराबर है भुजा ओ एम, ये वाली भुजा की बात कर रहे हैं इन दोनों त्रिभुजों में, ये भी बराबर मैंने कही, लेकिन क्यों, आखिर ऐसा हुआ क्यों, जरा सोचिए ना भैया।
चलो मैं पहले आपको एक चीज का आंसर दे देता हूं कि आपके पास एक वृत्त है और ये इसकी दो जीवाएं हैं, और क्या कह रहे हैं चाचा जी यहाँ पर कि एक वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। ठीक है, अभी पिछले क्वेश्चन में आपने देखा कि एक जीवा मान लो आपकी इस तरह से एक जीवा यहाँ पर है और दूसरी जीवा आपकी यहाँ पर है, ये केंद्र से उनका जो डिस्टेंस हमने यहाँ भी ड्रॉ किया, यहाँ भी ड्रॉ किया, तो ये वाला डिस्टेंस कैसा होता है, बराबर। ये वाला आपने नियम बहुत अच्छी तरह से वीडियो नंबर थ्री में पढ़ा था कि एक वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। तो पहला आंसर तो आपको मिल गया। दूसरा आंसर भी शायद आपको यहाँ से I think मिल ही जाएगा। क्या था वो आंसर? कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा पर, जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। ठीक है, तो ये दूसरी उसका आपका आंसर था। ये एक वृत्त है, उसकी एक जीवा है ए बी, और यदि हम सेंटर से उसको मिलाते हैं तो ये इसका समद्विभाजन भी करती है और इसका लंब भी होती है इसके ऊपर। ये देखिए यहाँ से दो चीजें हमारी क्लियर होती है कि ये इस भुजा को लंब समद्विभाजित करती है, ये वाला हिस्सा इस हिस्से के बराबर, तो 90 डिग्री का एंगल भी आता है और बराबर भी होती है। तो ये सीखा हमने नेक्स्ट नियम। ठीक है, अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की ओर। देखिएगा ये वही क्वेश्चन है, दो जीवाएं हैं, दोनों जीवाएं बिंदु एम के ऊपर प्रतिच्छेद कर रही है। हमने ओपी को मिलाया, OQ को मिलाया और हमने ट्रायंगल की बात की। अब हम बात करते हैं त्रिभुज OQM तथा OPM में। जी हाँ, OP बराबर है OQ, हाँ जी, केंद्र से जीवा की बराबर दूरी, ये जो मैंने आपको कहा था कि इसकी बराबर दूरी, क्योंकि बराबर जीवाएं बराबर दूरी पर होती हैं। अगला पॉइंट क्या था, एंगल P बराबर है एंगल Q और वो 90। ये क्यों है भाई, ये भी आपको अभी अभी बताया कि जब केंद्र से जीवा के ऊपर लाइन खींची जाती है तो वो हमेशा 90 डिग्री पर ही होती है। तो दो त्रिभुज आपको दिखाई दिया। तीसरा भुजा ओ एम ओ एम, ये कैसी भुजा है? जी हाँ, ये है सांझी भुजा, कॉमन। अब देखो दोनों ट्रायंगल में जब ये तीन चीजें बराबर हुई, आपने कॉन्ग्रुएंसी अगर ध्यान से पढ़ी होगी तो ये, ये तो एक साइड है, ठीक है, इसको हम कह सकते हैं एस, ये भी होगी आपकी एस। बड़े ध्यान से देखना इसको आपने। बीच में आ गया एक एंगल, एंगल को हम बोलेंगे राइट एंगल, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये देखिए, और यहाँ पर भी क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल, इसको भी मैंने लिख लिया राइट एंगल ट्रायंगल। अब बची हमारी तीसरी साइड, और तीसरी साइड को यदि आप ध्यान से देखो तो ये दोनों के दोनों ट्रायंगल का हाइपोटेनियस है। तो कौन सा आपका कॉन्ग्रुएंसी बनी, if you have learn R H and S, right hand side, hypotenuse and one side, इस कॉन्ग्रुएंसी द्वारा दोनों की दोनों ट्रायंगल्स सर्वांगसम सिद्ध होती है। ठीक है, यहाँ पे सर्वांगसम का साइन भी आएगा, इस तरह से सर्वांगसम का चिन्ह होता है, ये ये सर्वांगसम हो गया यहाँ पर। अतः आपको पता है कि जब दो त्रिभुज सर्वांगसम होती है तो उनका सब कुछ बराबर होता है, मतलब ये वाली भुजा इसके बराबर, ये वाला कोण। तो यहाँ से एक बड़ी अच्छी चीज क्लियर के होते आती है कि ये वाली भुजा, ये छोटा पार्ट जो है, मतलब पी एम, यदि मैं बात करूँ P M is is equal to Q M, ये दोनों हिस्से आपस में बराबर हैं। ठीक है, अब ए पी बराबर है सी क्यू, क्यों? ये भी आपके लिए क्वेश्चन मार्क है। अगर हम डायग्राम में देखें कि ए पी, जी हाँ, ए पी ये जो सेंटर पॉइंट है और आपका सी क्यू, ए पी और सी क्यू बराबर है, क्यों? देखो इसके लिए आपको एक चीज समझनी पड़ेगी। आपने अभी लास्ट हमारी जो पिछला एक स्लाइड थी उसमें देखा था कि यदि किसी वृत्त में सेंटर से हम किसी जीवा के ऊपर लंब गिरा रहे होते हैं तो वह लंब उस सम जीवा को समद्विभाजित करती है। ठीक है, तो यही फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे। देखिए यहाँ सेंटर से जब इस जीवा के ऊपर हमने एक लंब गिराया तो ए पी और पी बी बराबर हो गया, ए पी आधा आधा है और पी बी। इसी तरह से यहाँ सेंटर से जब यहाँ पर लंब गिराया तो C Q equal to Q D, और ये क्यू क्या है, मिड पॉइंट है, पी बी क्या है, मिड पॉइंट है। अब जब ए बी और सी डी बराबर जीवाएं हैं दोनों, तो उनके मिड पॉइंट भी बराबर होंगे। नहीं समझ में आया? यदि सी डी टेन है और ए बी भी टेन है तो ए बी का आधा कितना हो गया, पांच, और सी डी का आधा कितना हुआ, पांच। सो it is proved कि ए पी और सी क्यू आपस में कैसी हुई, बराबर। ठीक है, अतः अब डायग्राम को दोबारा से हम देखेंगे और मैं थोड़ा सा डायग्राम में से कुछ चीजें इरेज कर देता हूं ताकि आपको समझने में इजी हो जाए। जी हाँ, यहाँ पर देखेंगे कि ए पी जमा पी एम, मैं यहाँ पे दोबारा से लिख लेता हूँ, ए पी ये आधा हिस्सा था, जमा पी एम किसके बराबर होगा, ए एम के बराबर। यहाँ से लेके पूरा डिस्टेंस आ जाएगा यहाँ तक। इसी तरह से यहाँ पर यदि हम बात करें C Q plus Q M would be equal to Q M, पूरा यदि हम बात करें किसके बराबर हो जाएगा, क्यू एम के बराबर हो जाएगा, और ये किसके बराबर हो जाएगा, ए एम के बराबर। ठीक है, ये देखिए ये ए एम के बराबर हो गया और ये सी एम के बराबर हो गया, C M sorry not Q, this is C, C M के बराबर सिद्ध हो गया। तो एक और दो से हमें क्या पता चलता है, अब देखो क्योंकि बेटा ए पी और सी क्यू तो पहले ही बराबर थे और पी एम और क्यू एम भी बराबर आ गए, यहाँ पे पी एम और क्यू एम भी बराबर हो गए, तो बराबर जमा बराबर और बराबर जमा बराबर क्या होगा, बराबर। So it has proved that समीकरण एक और दो से पता चलता है कि ए एम किसके बराबर होगा, सी एम के। ठीक है, यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर हुआ। अब अगला जो पॉइंट है वो मैं आपको यहाँ पर डायग्रामिकली समझाता हूँ, क्योंकि P B equal to Q D ऐसा सा कुछ लिखा है। देखो मैं आपको बताता हूँ, हमारे पास पिछली स्लाइड में आता हूँ, ये हमारी पिछली स्लाइड है, यहाँ पर देखिएगा, और इसको मैं इरेज कर देता हूँ वन टाइम ताकि आपको बिल्कुल अगला पार्ट भी इसका समझ में आ जाए। हाँ जी हाँ, अब आप देखना यहाँ पर, यहाँ अब हम इस पोर्शन को इक्वल सिद्ध करेंगे आपस में। देखो प्यारे बच्चों, आपको पता है कि P मध्य बिंदु है, तो AP किसके बराबर है? PB के, ये तो आप चीज मानते हो, ठीक है। और CQ किसके बराबर है? बिल्कुल QD के बराबर है, आधा आधा हिस्सा है, ठीक है। अब PB जो आधा हिस्सा है वो Q और D के बराबर है, ठीक है। तो यदि मैं PB को 10 मानता हूं, ठीक है, कितना मान लिया मैंने? 10, तो Q और D भी कितना होगा हमारे पास? 10 होगा। अब यदि QM, क्योंकि QM और PM तो बराबर है, मान लो ये 3 सेंटीमीटर है तो ये भी कितना हुआ? 3। अब बताओ मुझे, 10 में से 3 गया तो कितना बचा? 7, और उधर 10 में से 3 गया तो कितना बचा? 7। So we can prove that PM और QM जब बराबर थे तो MD और MB भी कैसे होंगे? बराबर। तो यहां से देखिए, क्योंकि PB बराबर है QD, समद्विभाजित भुजा थी, ठीक है, इसी तरह और MQ और M PM कैसे होंगे? बराबर। तो निश्चित तौर से MD और MB कैसे होंगे? बराबर। तो समीकरण 3 और 4 से हमें यह पता चलता है कि दोनों जीवाओं के संगत खंड बराबर हैं, और हमने प्यारे बच्चों यही सिद्ध करना था इस प्रश्न। I hope आपको समझ में आया होगा। So thank you very much, क्योंकि काफी मुश्किल सवाल ये है, आप, आपका पेशेंस इसको आप देखते रहे इतनी देर तक, थैंक यू वेरी मच। निश्चित तौर पर आप अच्छा ही सीखेंगे। So keep watching the amazing maths with Dinesh, और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलेगा इस चैनल को, बेल आइकन अवश्य दबाएं। Thank you very much.